हलो एवरीबन कैसे हैं आप सब तो आज का जो वीडियो है वो है खास करके जो लोग अभी नए-नए हैं सीख रहे हैं तो ऐसे लोगों कोई स्टेप्स करताने में काफी प्रॉब्लम होती है तो उनके लिए आज का वीडियो स्पैसली है तो ध्यान से देखिएगा तो लेंथ आप सबने इनकी देख ली है तो बिदाउट लेंथ शॉट के बहुत ही अच्छे से कटिंग बताऊंगी आप सबको अक्सर जैसे की लोग न्यू होते हैं नया-नया पालरी स्टार्ट करते हैं या सीखते रहते हैं तो लोगों को बड़ा डर होता है न की कैसे करें क करें बहुत ही डिफिकल्ट जैसे हाथों में जादा हम त्विस्ट करते हैं या गुमाओ देखे मूफ करके कटिंग करते हैं तो लोग उसमें कन्फ्यूज हो जाते हैं कि यह तो हमसे नहीं होगा कैसे करेंगे तो बिल्कुल घबरायनी जो प्रोसेस अभी मैं बताऊंगी बहुत ही जादा इजी है तो देखे सबसे पहले सामने से गाइडलाइन रेडी करना है उसके लिए एर टो इयर पार्टिंग में कर ली हूँ और उसके बाद इस तरीके से बराबर कट कर देना है ठीक है तो पहली वाली जो शेक्शन जो लेयर है इसको हम थोड़ा सा मीडिय बहुत शॉट करेंगे ना बहुत लॉंग रखेंगे तो यह जो तरीका होता है गाइडलाइन बनाने का मेजर करने का सबसे ज्यादा इजी प्रोसेस होता है या फिर आप पीछे जाके सोल्डर के पास से भी मेजर करके कट कर सकते वह टेक्निक में बता चुकी हूं उसको भ बराबर कट कर लेना है तो यहां पर क्या हुआ देखे सामने से कटिंग भी हो गई और हमारी गाइड लाइन भी रड़ी हो गई साथ ही साथ उसके बाद में पीछे की तरफ हैर को लेकर आएंगे और अब हम यहां पर करेंगे box parting बहुत ही clarity के साथ में आपको दिखा रही हूं पास से इसी वज़े से देखिए और parting को बहुत अज़े से clear कर लेंगे यह देखे तीनों तरफ से equal hair को निकालेंगे गोलाई से नहीं निकालना है box जैसे होता है चौकोर उस टाइप से निकालना है और उपर की तरफ लेके जाएंगे और जो सामने से हमने पहले cut किया हुआ है चीर निरिया से नीचे वही हमारी main guideline है और उसी को जो है हम measure करेंगे और उसी के बराबर इस hair को cut करेंगे तो length पीछे की short ना हो उसके लिए आपको करना क्या है सामनी की तरफ थोड़ा जुका के combing करनी है और इस तरीके से यहां पे बराबर cut कर देना है सामने की तरफ ड इस वज़े से मैं आपको बताई हूँ कि सामने की तरफ आपको जो है down करके जो है सामने तरफ ले जाके comb करना है और measure करने के बाद में पीछे हाथ लाके cut करेंगे जो कि एक तम सामने ले जाके cutting करना possible नहीं होता है उसके बाद एक बाद रीचे कर लेंगे तो ये मारा box area cut हो गया अब जो है नीचे के hair cut करने के लिए तीनों तरफ से हम थोड़े थोड़े से hair को निकाल लेंगे guideline के लिए क्योंकि नीचे के hair हम इसे के हिसाब से cut करने वाले हैं तो ये जो है complete हो गया अब मैं आपको नीचे का hair cut करना बताऊंगी और उसके बाद में नीचे के जो hair बचे हैं उसको हम इस तरीके से 4 से 5 भागों में divide करके cutting करेंगे ये देखे इसको हम बिल्कुल सीधा लेके जाएंगे इसमें आपको कुछ भी हाथ को घुमाने की ज़र ले जाना है बिल्कुल सीधा 180 डिग्री पे और उसके बाद में इसे बराबर हम cut कर देंगे ठीक है cutting भी आपको बराबर करनी है और कई लोगों के मन में ये डाउट होता है ना कि उपर एकदम सीधा ले जाके हम cut करेंगे तो length short हो जाएगी तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है ये देखे क्योंकि आपको जितना ज्यादा लंबा रखना है आप बिल्कुल सीधा लेके जाएगे और जितना काटना होगा उतना ही तो काटेंगे ना extra थोड़ी ना काटना है ये देखे तो main हमारा होता है guideline अगर आपको length short नहीं करनी है तो जब आप guideline बनाओगे तो उस किसले मैं सामने से जब कट की तो उसको मैं चीन एरिया के नीचे लाके काफी नीचे तक लाके कट की हूँ और पीछे से भी जो है मैं बता चुकी हूँ बहुत सारी वीडियो मी कि आप नहीं समाझ पाते हो तो कैसे मेजर करे आप बलोगे तो मैं एक नई वीडियो में और मैं पता दूंगे कि आप किस तरीके से सोल्डर के पास से मेजर करके भी कटिंग कर सकते हैं अगर आपको गाइडलाइन आपने नहीं आता है कि कैसे बनाए तो वो टेक्निक भी बहुत अच्छी है तो बस इस तरीके से देखे बराबर कट करते वे चले जाना है तो स्टेप गाइडलाइन के लिए जो लेयर हम कट कर लेंगे वहां से थोड़ी से एक लेयर को निकालेंगे बालों को और कटिंग करने वाले हैर के साथ में हम मेक्स कर लेंगे तो हमें दो गाइड लाइन मिल जाता एक उपर का और एक साइड का जो हेर कट होते जाता है वहां से हमारी जो गाइड लाइन है वो रेड़ी होते चली जाती है यह देखें बिल्कुल सीधा लेके जाना है और यूं बराबर ऐसा कट कर देना इतना एजी मतलब इस्टेप्स कटिंग का यह सबसे ज़्यादा एजी प्रोसेस होता है और लुक वाइज यह बहुत अच्छा लगता है और वैसे तो मैंने बहुत सारी हेर कट की वीडियो डाली हुए जिसमें बहुत अलग-अलग तरीके बताए हुए है तो यह वाला टेक्निक मैं आपको इसलिए बता दे रहे हैं क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा मेसेज आ रहे थे कि मैं हमें इस टेप्स कर अभी हम लोग स आपका confidence बढ़ेगा आप अच्छा काम करने लगेंगे तो आप जो है हर टाइप का cutting करने के लिए आप मतलब बिल्कुल तयार रहेंगे आपको डर भी नहीं लगेगा और आप बहुत ही इजली कर पाएंगे सबसे में है कि आपके अंदर का डर निकले और जब आप एक cutting पर कर लेना है और इस कटिंग में ज्यादा टाइम भी नहीं लगता बहुत जल्दी कंप्लीट होता है तो यह देखे इस तरीके से बैक से पूरा कंप्लीट हो गया जो मैंने हैर थोड़े से शिक्यूर करके छोड़े हुए थे उसको भी मैं आप ओपन कर लूंगी तो हर एक ल थोड़ा सा नीचे नीचे से फिनिशिंग कैसे करना है वह भी मैं आपको बता दे रही हूं भी झाल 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 आप तर ता तर दे शिक्यूर तो यह तो हमें है अच्ट कर देंगे और एक यह थोड़ा चाहिए तो आप हलका सा ड्रायर चलाएंगे तो ये देखे कुछ इस तरीके से इनका लुक आया है हेर कटिंग का बताईएगा जरूर की कैसा लगा मतलब इनकी लेंट भी शॉर्ट नहीं हुई है और बहुत अच्छे से इनकी कटिंग भी कम्पलीट हो गई है देखा ना कटिंग का टेकनिक बहुत ही जी था बट आप लोग बताना की आप सब को कैसा लगा सो गाइस कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना और इस टाइब की वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग सीख सकें तो मिलते एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाबाई